Sushant Singh Rajput case में महाराष्ट्र सरकार की ओर से पहला बयान आया है। जी हां, अभी तक सभी ने चुप्पी साधी हुई थी और अब एक पहला बयान आया है और ये बयान आया है महाराष्ट्र कैबिनेट मिनिस्टर का। उन्होंने ये कहा है, राजेश टोपे ने, जो हेल्थ मिनिस्टर भी है, कि ये डिसीजन जो है सुप्रीम कोर्ट का वो महाराष्ट्र सरकार के लिए सेटबैक नहीं है। उनका ये कहना है कि सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन महाराष्ट्र सरकार के लिए सेटबैक नहीं है। It is the Supreme Court decision, it is not a setback. The government, higher authority, chief minister, deputy chief minister and home minister will take the decision on the path ahead. <clears throat> तो इस तरीके से उन्होंने इस तरह का बयान दिया है कि जो भी सुप्रीम कोर्ट में आज निर्णय आया है, ये पूरी जांच जो है सीबीआई के हाथ में चली गई है। सुप्रीम कोर्ट ने जो पैंतीस पन्नों का जजमेंट, जी हाँ, जो जजमेंट निकाला है, उसमें ये कहा गया है कि मुंबई पुलिस जो जांच कर रही थी वो सिर्फ इंक्वेस्ट थी। उसके बाद बिहार पुलिस ने जो एफ I R दायर की वो बिल्कुल सही थी, कानूनी दायरे के अंदर थी और उसमें जो है सभी पहलुओं पर जांच हुई। और इसके बाद उन्होंने कहा कि जो पिटिशनर है रिया, वो भी सीबीआई जांच चाहती है और इसीलिए ये केस अब सीबीआई को दिया जाता है। और ऐसे में बहुत सारे नेता जो है मांग कर रहे हैं कि रिजाइन कर देना चाहिए अनिल देशमुख को। कई लोग जो है मुंबई पुलिस कमिश्नर की रेजिग्नेशन की मांग कर रहे हैं। तो ऐसे में महाराष्ट्र के मंत्री का बयान आया है, राजेश टोपे का, कि ये कोई सेटबैक नहीं है जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया है। The government, जो हमारी हायर अथॉरिटी है, chief minister, deputy chief minister, home minister, हम लोग जो है मीटिंग कर रहे हैं और उसके बाद जो है आगे का पाथ डिसाइड होगा, आगे का रास्ता डिसाइड करेंगे कि किस तरह से होगा। ये सभी सीनियर लीडर जो है मिलकर मीटिंग करके इस पर डिसीजन लेंगे। तो इस तरह का बयान, मैं कहूंगी कि पहला बयान आया है सरकार की ओर से।